Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप वैकेंसीज का, जो कि निकाली गई है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे प्रयागराज से। यहाँ पर सोलह पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसी अप्रेंटिसशिप की निकाली गई है, जिसकी डिटेल्स वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, आप सबने नहीं देखी है। कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, कौन कौन से ट्रेड पर, कौन कौन सी डिवीजन वाइज कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई, ये डिटेल्स वाली वीडियो में आपको पता चलेगी। तो डिटेल्स वाली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देखिएगा। आज की वीडियो में चलिए स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, कैसे फॉर्म फिल करना, खुद से घर बैठे आप अपने मोबाइल से, पीसी से फॉर्म फिल कर सकते हैं, ये सारी डिस्कस इस वीडियो में हम करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो इसकी Apply Online की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, Apply Online करके। और बेसिकली इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आप देख सकते हैं 2 अगस्त यानी कि आज से इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं। क्लिक है फॉर ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके लिए आपको यहाँ पे ये इस पे न्यू रजिस्ट्रेशन यानी कि नया पंजीकरण पे इस पर क्लिक करें। देन यहाँ पे अपना आईटीआई ट्रेड्स आपको सेलेक्ट करना होगा। आईटीआई ट्रेड कौन सा ट्रेड है, आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो अपना ट्रेड सेलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ पे पंजीकरण रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर करना होगा, जो आपने अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे एंटर किया है। ये अप्रेंटिसशिप पोर्टल है, इस पर रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी है। जितने भी आईटीआई स्टूडेंट हैं जो सोलह सौ चौंसठ पोस्ट रेलवे का फॉर्म फिल कर रहे हैं, इस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसकी डिटेल मैंने वीडियो बना दी है, सबने ज़रूर नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। लेकिन उसमें परसेंटेज कितना होना चाहिए ये नहीं डिस्कस किया गया है, तो क्योंकि उस समय ज़रूरी नहीं था जिस समय मैंने वीडियोस बनाई है, तो 100% ये कर लीजिएगा। और नहीं करना आता है तो आप हमें कमेंट करें, उसके बाद एक पर्सनली सेपरेट वीडियो आ जाएगी इस पर। फिलहाल आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए अप्लाई करने के लिए रेलवे में। उसके बाद जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है आपका, या फिर अभी आपने किया है तो मिला है, यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करेंगे। यहाँ पर एप्लीकेंट का पूरा नाम यानी कि अपना पूरा नाम एंटर करेंगे, जैसे रिया शर्मा है तो रिया शर्मा यहाँ पे टोटली नाम आपको यहाँ पे फिल करनी होगी कैपिटल लेटर में। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट करें। जैसे कि आप सबसे पहले यहाँ पे अपना ईयर सेलेक्ट करें, जो कि ऑप्शन में आपको दिखाई दे देगी। और ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपके आपको मंथ सेलेक्ट करना होगा, और मंथ यहाँ पर देख सकते हैं, बैक भी कर सकते हैं, ये आपका मंथ रहा। उसके बाद यहाँ पे डे सेलेक्ट करके सेट कर लें, तो देख सकते हैं ये हो चुका है। यहाँ यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जो कि एक्टिव हो वही मोबाइल नंबर फिल करें, यानी कि उस पर ओटीपी जाएगी अभी। उसके बाद ईमेल आईडी, अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर काफ़ी ज़रूरी होता है, तो जो भी एक्टिव हो वर्किंग हो उसी यहाँ पे फिल करें email ID mobile number. Then यहाँ पे सेंड ओटीपी के क्लिक करें, तो देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा आपका ये मोबाइल नंबर पे। यहाँ पे देख के ओटीपी एंटर करें और एंटर करने के बाद सबमिट करें, तो फाइनली आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यहाँ पर साफ बताया गया है कि dear Riya, your registration is successfully completed. आपका यूज़र नेम और पासवर्ड है आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया गया है।
और ओटीपी डालने में आपसे लेट हो जाती है, वहाँ पे टाइमर चल रहा है, तो आप फिर से बैक आइएगा और फिर से रीसेंड कर दीजिएगा। तो आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए रजिस्टर आईडी यानी कि यूज़र आईडी एंटर करें, जो आपके मोबाइल नंबर या फिर अपना ईमेल आईडी एंटर करें, वहाँ पे लिखा होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे फिल करके बता रहा हूँ किस तरह से इक्कीस हज़ार दो सौ ये हमारा रजिस्ट्रेशन आईडी है और पासवर्ड बिल्कुल इसी तरह मोबाइल नंबर पे सेंड किया गया होगा, उसे भी देख के एंटर करें, उसके बाद लॉगिन कर लें। तो फाइनली आप देख सकते हैं ये आपकी रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स आ जाएगी। यहाँ पर टोटली आप एंटर भी कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे personal details, qualifications, documents and check payment. आपको पेमेंट भी करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे fill the personal details section पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपका नाम फिल मिलेगी, फादर्स नेम यानी अपने पिता का नाम आपको फिल करना है। यहाँ पे आपको अपना माता का नाम फिल करना है। Date of birth, email ID, mobile number send की जो आपने प्रीवियस फिल किए हैं वो दिखाई देगी। यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, आप इंडियन है तो इंडियन देख सकते हैं। उसके बाद अदर है तो अदर में यहाँ पर करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे अपना मेल फीमेल, आप जेंडर क्या है आपकी, मेल हैं आप फीमेल हैं, आप जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं सिंपली यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद कैटेगरी, कैटेगरी आपकी क्या है, general, OBC, ST, SC, आप जो भी हैं आप इसे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट अगर आप पीडब्ल्यूडी यानी कि आप विकलांग दिव्यांग पर्सन हैं तो आप यहाँ पे जिसमें भी विकलांग दिव्यांग है उसमें करना है, नहीं तो नन करना है। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए यहाँ पे सिलेक्शन मिलेगी, एस है तो एस करना है अथवा नो सेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद अपने यहाँ पे परमानेंट एड्रेस का सबसे पहले क्राइटेरिया दिया गया, आपका जो भी फुल एड्रेस होगा फिल करेंगे। यहाँ पे अपना स्टेट फिल करेंगे, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट फिल करेंगे कि आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पे आपको एंटर कर देनी है। उसके बाद इसके जस्ट बगल में आपको क्रॉसपोंडेंस एड्रेस फिल करना होगा, यानी कि प्रेजेंट एड्रेस। अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पे ऊपर वाले सेक्शन बटन पे इफ़ है सेम परमानेंट एड्रेस कीजिएगा तो दोनों ऑलरेडी जो वो फिल हुआ है बिल्कुल इसी तरह से ये भी फिल हो जाएगी। नहीं अगर अलग अलग है तो मैनुअली आप अलग अलग फिल कर सकते हो। फिर से एक बार डेटा चेक कीजिएगा, जो डेटा आपने सही किया है कि नहीं। उसके बाद यहाँ पे फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। तो पर्सनल डिटेल्स आपकी यहाँ पर देख सकते हैं, your personal detail upload successfully हो चुका है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स फिल करनी होगी। सबसे पहले टेंथ का, तो टेंथ का स्कूल नाम यहाँ पे आपको फिल करना होगा। टेंथ का स्कूल नेम क्या था, यानी कौन से स्कूल से टेंथ पास किया है। टेंथ का रोल नंबर, टेंथ आपने कितने कौन से ईयर में पास किया, पासिंग ईयर, मैक्सिमम मार्क्स कितना था, जैसे कि हम लोग का 500 होता है झारखंड में, आपका जितना होता है मैक्सिमम, और भी टेन, जैसे कि मैंने 400 मार्क्स लाया, आपने जो भी मार्क्स लाया उसे यहाँ पे एंटर करेंगे। ओवरऑल जो भी परसेंटेज बनेगा उसे एंटर करना है। नेक्स्ट टेक्निकल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ आईटीआई फ्रॉम एनसीवीटी या फिर एससीवीटी आप यहाँ पे फिल करेंगे तो आईटीआई एनसीवीटी आपका क्या है आप यहाँ पे फिल कर देंगे। यहाँ पर सिंपली आईटीआई एनसीवीटी यहाँ पे ब्रैकेट देके करेंगे इस तरह से, और ध्यान रखें जो मैं बता रहा हूँ बिल्कुल इसी तरह से आपको फिल करना है। देख से देख सकते हैं आईटीआई हो गया। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड एजुकेशन अथॉरिटी इंस्टीट्यूट, यानी कि कौन सा बोर्ड था आपका, ये ज़रूरी है। एजुकेशन अथॉरिटी इंस्टीट्यूट आपका अपने इंस्टीट्यूट का नाम भी दे सकते हो। ट्रेड, अपना ट्रेड कौन सा था, इलेक्ट्रिशियन, ये फिल करेंगे। पासिंग ईयर क्या था, maximum marks, obtained mark, percentage जो मैंने ऊपर बताया। फिल करने के बाद डायरेक्टली इसे सबमिट कर दोगे तो आपकी क्वालिफिकेशंस की डिटेल भी सबमिट हो जाएगी। अब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड क्या-क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपका फ़ोटो अपलोड होना चाहिए जो 20 केबी से लेकर 30 केबी के बीच में आपका फ़ोटो होगा। उसके बाद यहाँ पे आपकी सिग्नेचर अपलोड होगी। सिग्नेचर 20 केबी से लेकर 30 केबी के बीच में आपका सिग्नेचर भी अपलोड होना चाहिए। और कई सारी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करनी है, जैसे टेंथ का डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है, टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड कीजिएगा, मार्कशीट अपलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आईटीआई का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। उसके बाद अगर आप S T S C, O B C, E C, S T S C, O B C, E W S हैं तो ये उसकी कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। कोई पी एच कैंडिडेट हैं तो अपना यहाँ पे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, एक्स सर्विसमैन वालों के लिए यहाँ पे एक्स सर्विसमैन सर्टिफिकेट। तो सबसे पहले हमें फ़ोटो अपलोड करना है तो यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करें और जहाँ पर भी आपने फ़ोटो रखी है उसे अपलोड करें। जैसे कि अपलोड करता हूँ मैं, और जैसे ही अपलोड कीजिएगा बगल में अपलोड सेक्शन पे इस पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि फ़ोटो आपकी अपलोड हो जाए। तो जैसे अपलोड सेक्शन पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। डेट लिखना ज़रूरी नहीं है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद बिल्कुल इसी तरह से अपना सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर लीजिएगा। अब यहाँ पे टेंथ की डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करनी है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। 50 केबी से लेकर 200 केबी के बीच में आपके पीडीएफ होनी चाहिए। इसे भी चूज फाइल पे क्लिक करें और पीडीएफ अपलोड करके यहाँ पे अपलोड सेक्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं टेंथ डॉक्यूमेंट अपलोड सक्सेसफुली बता देगा। बिल्कुल इसी तरह से सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, सारे नहीं मतलब जो आपके ज़रूरी है, जैसे पीएच और एक्स सर्विसमैन आपको अपलोड नहीं करने आप नहीं है तो। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ पे फाइनल सबमिट बटन पे क्लिक कर देना। तो गाइस आप फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। लेकिन अभी वेबसाइट एरर बता रहा है, आप देख सकते हैं फ़ोन इनकम्प्लीटेड बता रहा है, please make sure all field are filled out, क्योंकि मैं पूरा फिल कर चुका हूँ। बिल्कुल आपका हो सके तो इस तरह बताएं, क्योंकि अभी सर्वर इसका जस्ट ओपन हुआ है और मैं सुबह के पाँच बज के अड़तालीस मिनट में वीडियो शूट कर रहा हूँ। आप ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि जस्ट ही आज की डेट में वेबसाइट ओपन हुए तो थोड़ा सा दिक्कत आना पॉसिबिलिटी बनता है, क्योंकि रेलवे है, बनेगा। उसके बाद क्या करना है उसके बाद मैं बता देता हूँ। आपको फाइनल सबमिट करने के बाद डायरेक्टली आपको पेमेंट के ऑप्शन पे ले जाएगा। अगर आप S T S C category से बिलोंग करते हैं, जैसे कि फीमेल कैंडिडेट फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो उसका कोई भी पेमेंट नहीं लगने वाला, डायरेक्टली अपना फॉर्म का प्रिंट आउट ले सकते हैं। कैसे लेंगे ये भी बताऊंगा। बट अगर आप जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं ईडब्ल्यूएस, तो आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के बाद आप अपने फॉर्म का प्रिंट आउट ले पाएंगे।
और अगर कोई S T S C candidate हैं तो यहाँ पे फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। जब तक यहाँ पे फाइनल सबमिट ना दिखाए तब तक आपको आगे नहीं बढ़ना है। ध्यान रखिएगा, कोई भी फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ पे एक्चुअली प्रिंट का ऑप्शन दे देगा, फॉर्म का प्रिंट का ऑप्शन यहाँ पे दिए दिया जाएगा। आप देख सकते हैं ये फॉर्म का प्रिंट आउट यहाँ पर ले सकते हैं आप, लेकिन आपकी जो फॉर्म है तभी तक एक्सेप्टेड मानी जाएगी जब तक इसका जो फॉर्म है फाइनल सबमिट हो जाए। तो थोड़ा सा वेट कर लें, अभी देखते हैं, थोड़ा सा वेबसाइट अभी अभी स्टार्टिंग है, अभी स्टार्ट हो रहा है वेबसाइट, तो थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम्स हो रही है। बाकी बात अभी आराम से चलेगी कुछ देर में, और बाकी बात कोई ज़्यादा प्रॉब्लम इसके बाद नहीं होता है। डायरेक्टली आपको पेमेंट करना है और फाइनली इसी तरह से आपका फॉर्म का प्रिंट आउट ले लेना है गाइस। तो होपफुली आज आपने सीखा कैसे नॉर्थ सेंट्रल रेलवे अप्रेंटिसशिप का फॉर्म फिल करना है। इससे रिलेटेड कुछ भी क्वारी हो यानी कि डाउट हो, आप कमेंट कर सकते हैं, बेझिझक कमेंट कीजिएगा कहीं पर भी प्रॉब्लम आई तो। वीडियो अच्छी लगी लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।